कि चाहे कुछ भी हो जाओ ये कहता था कि मैं चाहे कुछ भी हो जाओ परकास चेर्मेन मर सकता है लेकिन मंत्री के पास नहीं जाएगा वो परकास जिंदा होते हुए भी आज मंत्री की गोद में जाकर बैठ गया और कोट पूतली की जनता को जो लूटने कि इनों ने जो मंसा बनाई है उस मंसा के उपर हम इनको कभी खरा नहीं उतरने देंगे क्योंकि कोड़ पूतली की जंता जागरुक हो चुकी है और आने वाले समय में इनको जो सबक मिलेगा इनको जबाब मिलेगा इनके देखने लाइक इनके पैरों तेले जमीन नहीं रहेगी जो समर्तन दिया है उसकी वज़े क्या लगती है यह तो आप भी समझ सकते हो कि जिसने फारम ब्राब फारम विड्रो नहीं किया और आज पांच में उनको पारशदों को लेकर जो कल तक यह कहता था कि यहां कोड़ पूतली के अंदर पारशदों की बोली लगी बीस बीस पत् पत्चीस पत्चीस लाग के हो सकते मैं तो यह कहना चाहूंगा भारतिया जंता पाल्टी का बोल्ड बन रहा है इसमें कोई किंतु परंतु नहीं